हमारे चैनल से जुड़े रहना के लिए यूटूब पर चांद मल्टी मेडिया सब्सक्राइब करें नाते नभी सुनकर आप हज़रात को खामोश नहीं रहना चाहिए लेकिन अगर आप बोल देंगे तो आपके मुकदर होजे सुरिया पर पहुंच जाएगा मैं ज्यादा इसलिए नहीं बोलना चाहता कि आज शुरू में ही थोड़ा से मिज़ाज मेरा डिस्टर्प हुआ हकीकत ऐसा नहीं है कोई भी नाजिन किसी भी दाइरे में किसी भी वक्त में काम ज्यादा करना नहीं चाहता हूँ काम हो जाए मैं बैट जाना चाहता हूँ समझे रहें काम हो जाए एनाम हासिल हो जाए ये बहुत बड़ा काम है हम वो एनाउंसर में से नहीं है कि मजमाद दो वहाँ बैठा हो चार वहाँ बैठा हो पांच वहाँ बैठा हो और हम अपना काम दूशेर पढ़के बैठ जाएं चिर्प अगर दो मिनट में किसी का नाम ही लेना हो तो हम फिर मुझको बलाने के जरूरत नहीं थी लेकिन अगर आपने थोड़ी महबद दे दी अगर आपका जलसा रंग चड़ गया तो मैं खुद भी नहीं चाहूंगा कि हम आपके माईक पर जादा देर रहे हैं पहली बात दूसरी बात यह है कि एक जलसा नहीं है साल में लिये दिये 2018 का कि इसमें जितना बोलना है हमको बोलने मुसलसल बोल रहे हैं मेरी आवाज बता रही होगी आपको इसलिए आप अज़रात बैटें आपका जलसा बहुत ठीक ठाप धंग से चलेगा थोड़ा सा मुझे मिज़ाज बनाने दीजे आपका जब मिज़ाज बन जाएगा तो हम कभी नहीं चाहेंगे कि हम आपके सामने ज़्यादा मसाफ़ा करें बस कि आपके महमान सोरा आप होंगे आपकी सिमात होगी और इनके मुकदस नात होगी आप अधरात आप ये सोच रहे हैं कि हम बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे साहब बोलेंगे बोलेंगे अगर आप नहीं बोलेंगे तो फिर मुझे लखनों के उस आदिल लखनवी करशेर याद आएगा तलाब कुम शुदा था कुमा भी नहीं रहा अपनी महबतों का निशा भी नहीं रहा महंगा बहुत बढ़ा है बलंदी का ये सफर पहले में जिस जगा था वहां भी नहीं रहा अगर आप इस तरह खामूश बैठेंगे तो दुनिया ये कहेगे मुसल्मान अब खामूश हो गया है अगर आप ये बोलेंगे तो हर तरफ से आवाज आएगी नहीं नहीं मुसल्मानों के कौम अब्वेदार है तो आवाज जिस तरह वो नी चाहिए आसमा से फत्र का नक्षा उतर कर आएगा जब सुबां पे नारे अल्ला हुबक्पर आएगा हम वफादारों को जब आवाज देंगी सरह दें बच्चा बच्चा देखना घर से निकल कर आएगा हम वफादारों को जब आवाज देंगी सरह दें नारे तक्बीर पुरा मजबादों नहाज़क उठा कर नारे का जवाब दें नारे तक्बीर मेंगा बहुत बड़ा है बलंदी का ये सफर लेकिन आपने अपने आवाज पहुचा कर ये हिसास कर दिया जमाल अख्तर हम पत्थर नहीं हैं जो मुस्तफा के नाद सुनकर खामूश बैठे अरे दिवाना तो वो दिवाना होता है शमा जलती है तो परवाना मचलता है नभी का जिक्र होता है तो दिवाना मचलता है शमा जलती है तो परवाना मचलता है नभी का जिक्र होता है तो दिवाना मचलता है मुस्तफा के नाज सुनकर आप खामुश बैठो ये हो नहीं सकता और अगर कोई नाज पढ़के आप आराम करें ये मैं होने नहीं दूगा अगर आप मेरे साथ हो जाएंगे तो ये चंदरपूरा का जरसा एक साल तक नहीं हुसुर मनसुर मिल्लत के फैजान से कई साल तक याद रखा जाएगा जरसा एक बार बोल दीजे हाँ उठा कर सुभान अल्ला हैस्ता हम खटा के बोलो ना बढ़ा के बोलो बरेली का सुर्मा लगा के बोलो उना मजमा आवाज देख कुछ लोग नहीं बोल रहे हैं अगर वो लोग नहीं बोलेंगे तो मैं चौपट बनारसी का एक शेर पढ़ूंगा वो कहता है मस्त हो वलस्त हो पटक के मारो पंदरह अगस्त हो इस तब शेर नहीं चलेगा इसलिए कि जलसा है अब ये कादिमी गड़वा में मुलाकात होगी का जमाल अग्तर तो ही शेर पढ़ता है हम भी शेर पढ़ते है हमने कहा तू सुनाओ बारा बज़े रात में दिन में गमची बांदा हुआ था कहा सुनिए तेरे जल्मों सितम से तेरे जल्मों सितम का जरिया हो गया हूँ ए सूरज रहम का रहम तो अब करिया हो गया हूँ ए सब ठीक नहीं लगए लगा यह सब शेर वहां पढ़े जाएंगे जो सियासी जलसे होगा यहां शेर तो वह पढ़े जाएंगे जो मुस्तफा के तारीफ होगी 2018 में हजरत कई जलसे पढ़े मगर कई कमिटी मिले लेकिन आज तक हमको शरीफ कमिटी नहीं मिली लेकिन अल्ला कसम यहां शरीफ कमिटी तो है ही नाम भी शरीफ कमिटी है अल्ला ताला सलामत रखे मैंने पूछा शरीफ कमिटी वालों क्या इरादा है तो इन कमीटी के नौजवान उने का जमाल अस्थर ये जमीन के आस्मान बोले, उनकी तारीफ तो जहान बोले, सर कटा देंगे उनकी अजमत पर, शरीफ कमीटी का हर नौजवान बोले, सर कटा देंगे उनकी अजमत पर, शरीफ कमीटी का हर नौजवान बोले, बस मैं चाहता पर दाग रह जाएगा मेरा जलसा कहीं से कमजोर हो गया इसलिए दोस्तों आपने बड़ी मेहना से जलसा साजाया है हिंदुस्तान के दो चंपियन आवाजें नई आवाजें आपके बीच हाजिर है हजरते कारी राहत साथ किला जैसे जैयत शोरा की भी हाजरी मौजूद है हिंदुस्तान के बहुत बड़े बड़े जगों पे इमामत के मुसल्ले को आबाद करने वाले शागिर्द जिनके घूम रहे हैं वह आपके अलाके का जैयत है गजीम हजरत अलामा कारी सफीर अमद साथ किला की जात है इनके सदारत का जलसा आगे बढ़ेगा बस आप अदब के साथ बैठिये इस वक्त मैं चाहता हूं कि चंदरपूरा का जलसा सिर्फ नाथ खाने पर मुनहसिर नहो जाए रात के सबादस बच गए इस हिसाब से मुझे काम करना है कि एक बहुत अच्छे शोरा तक आपको पहुँचना है उसके माद कुछी लहमे के मादलहाज मुबारक हुसें मुबारक की हाजरी हो जाएगी ये दो शोरा की शायरी होगी है मगर बीच में आपके शायके को तब्दिल करने के लिए हम ये चाहते हैं कि मदरसा मनजूर लुलूम कामद शरीफ के आहाते का एक ऐसे खुश्बू एक ऐसा पाकी सा शगूफा जिसकी समातों जिसकी आवाज की खुश्बू मतिने शरीफ का पता बता दे मसलके आला हजरत के डंका बचाने वाली जात हजरति अल्लमा एजासामा साब किवला वो दस मिनट के लिए आवाज दे रहे है कोई मुकर्र के लिए दस मिनट देना ये अकलमंदी नहीं है मगर बोलने वाला हो तो दस ही मिनट पे पहाण खड़ा कर सकता है आईए उनके मुलकात कर लीजे हाथ उठाकर नारा लगाएए आप लोगों नाभी तक बहुत कंदूसी से काम लिया है एक बार बलंद आवाज से हाथ उठाकर ऐसा लगा ये आवाज का नारा कि यहाँ से आवाज उठे पूरे आलाके में सुनाई दे नारा ये तक्बीर आओ धीरे बोलिए धीरे बोलिए कोई जाने का तो तुरंट सुबह में आपको केस कर देगा अरे चारा कुना मैं जमा बोलो ना भाई नारा ये तक्बीर नारा ये रिसालत मस्लक आला हजरत खुलमाए एहल सुनत मरने के तरफ देखना जीने के तरफ देख जब चोट लगे दिल को मदीने के तरफ